Hello friends, welcome to Quant Study. कैसे हैं आप सब? आज के पार्ट में हम करने जा रहे हैं मिक्सचर एंड एलिगेशन का पार्ट थर्ड, जिसमें हम करेंगे सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस। हो सकता है क्वेश्चंस में आपको कोई नई ट्रिक मिल जाए, नए टाइप का क्वेश्चन मिल जाए सॉल्व करने के लिए, पर आज हम कंसेप्ट कोई नया नहीं पढ़ेंगे क्योंकि कंसेप्ट मैं आपको सारे पढ़ा चुका हूँ। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। सो क्वेश्चन की सीरीज़ शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ। अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज कीजिए और इसे खुद ट्राई कीजिए। हम लाइन बाय लाइन क्वेश्चन को पढ़ेंगे और सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। हमारा क्वेश्चन कह रहा था मिल्क एंड वाटर जो मिक्सचर में है वो सेवन इज टू फाइव की रेशो में है, ठीक है। पंद्रह litre of water is added to it, the ratio of milk and water in the new mixture become seven is to eight. अब हो गई सेवन इज टू एट, पहले थी सेवन इज टू फाइव, अब हो गई सेवन इज टू एट। कब हुई? जब पंद्रह लीटर क्या चीज़ ऐड हुई है? वाटर, ठीक है। तो क्या चीज़ मैंने आपको पिछले बार भी बताया था, हमें दो चीज़ों पर ध्यान रखना है। एक, क्या चीज़ ऐड हो रही है, दूसरी क्या चीज़ सेम रह रही है या अनचेंज्ड रह रही है। तो यहाँ पर हमें क्लियरली दिख रहा है कि वाटर ऐड हो रहा है, तो क्या चीज़ अनचेंज्ड रहेगी? मिल्क। तो मिल्क आप देख सकते हैं, मिल्क तो पहले से ही अनचेंज्ड है, पहले भी सेवन यूनिट्स था, अब भी सेवन यूनिट्स है, यानी हमें मिल्क पे काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। हम सीधा वाटर देखेंगे, वाटर में इंक्रीज कितने का हो रहा है? थ्री यूनिट्स का। क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि पंद्रह लीटर का पानी ऐड होना चाहिए, ये लिखा ना एडेड, यानी इस थ्री लीटर की सीधा सीधा वैल्यू होगी पंद्रह लीटर, वहां से आएगी वन यूनिट की वैल्यू पाँच लीटर। इतनी चीज़ क्लियर है। अब उन्होंने देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है। तो total quantity of water in the new mixture, new mixture कौन सा है हमारा? न्यू मिक्सचर है हमारा ये वाला, और इसमें उन्होंने पूछा है कि पानी कितना होगा, तो पानी है हमारा एट यूनिट्स। वन यूनिट की वैल्यू अगर फाइव लीटर है तो एट यूनिट की वैल्यू होगी eight into five forty litre, हमारा फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कराया हुआ है। क्वेश्चन कह रहा है पर्सन ने जो है वो ट्वेंटी फाइव पर लीटर का एक जो है केमिकल खरीदा, अब वो उसमें कुछ पानी मिक्स कर रहा है, ठीक है, वाटर उस पर मिक्स कर रहा है, केमिकल के साथ पानी मिक्स करेगा और उसको बेचेगा ट्वेंटी पर लीटर का, अ, उससे उसको प्रॉफिट होगा पच्चीस परसेंट का। तो उन्होंने पूछा है व्हाट रेशियो, क्या रेशियो होनी चाहिए जिसमें उसने केमिकल और पानी को मिक्स किया हुआ है। तो क्लियरली ये हमारा एलिगेशन का क्वेश्चन है। ये चीज़ मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। जब भी उन्होंने पूछा है ना, उस कोई भी एक चीज़ है उसके साथ दूसरी चीज़ मिक्स हो रही है और एक नया मिक्सचर फॉर्म हो रहा है, तो उसमें एलिगेशन लगेगा। तो देखते हैं सबसे पहली चीज़ क्या लिखी है इन्होंने। यहाँ पर है हमारे पास सीपी, यहाँ पर वाटर होगा। वाटर की सीपी हमेशा याद रखना, वाटर की सीपी होती है हमेशा ज़ीरो।
अब एक हमारे पास सीपी आ गई केमिकल की, दूसरी सीपी आ गई हमारे पास वाटर की। अब तीसरा भी सीपी होना चाहिए था, जो मिक्सचर है उसका भी सीपी ही होना चाहिए था, पर उधर सीपी नहीं आ रही, उधर क्या चीज़ आ रही है, उधर आ रही है एसपी। यहाँ लिखा है ना selling the mixture at twenty rupees per litre. अगर हमारे पास एसपी है तो हमें कुछ ना कुछ दिया होगा जिसकी वजह से हम सीपी निकाल सकें उस मिक्सचर की। तो वो क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है प्रॉफिट है पच्चीस परसेंट का। तो हम सिंपल अपना फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, सीपी इंटू प्रॉफिट हो रहा है तो one twenty five upon hundred is equals to कितना है एसपी, ट्वेंटी। ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा, फाइव फोर ज़ा, तो सीपी आ गई हमारे पास सिक्सटीन। इस चीज़ को याद रखो, सीपी आ गई हमारे पास मिक्सचर की सिक्सटीन। ये किस किस का मिक्सचर है, एक है केमिकल का और दूसरा है वाटर का। इन दोनों चीज़ों से मिलके बना है ये मिक्सचर जिसकी सीपी आ गई है सिक्सटीन। अब एक सीपी है हमारे पास ट्वेंटी फाइव, वाटर की सीपी है मैंने आपको बता दी जीरो होती है, और केमिकल की सीपी आ गई सिक्सटीन। कुछ नहीं करना, पहली चीज़ देखिए आपने कि सिक्सटीन जो है ज़ीरो और ट्वेंटी फाइव के बीच में आता है, और, अ, कॉमन तो हम कर ही चुके हैं, सीपी तो हम बना ही चुके हैं, सीधा कैप निकालो। नौ आ गया इधर, सोलह आ गया इधर, तो सिक्सटीन इज टू नाइन की रेशियो में जो होगी एडिशन होगी, हमारा आंसर आ गया ये। ठीक है, आगे next question, the jar contained mixture of two liquids A and B in the ratio four is to one. ठीक है, एक जार है उसमें एक मिक्सचर है A is to B four is to one के रेशियो में। When 10 liters of mixture was taken out and 10 liter of liquid B was poured into the jar, the ratio become two is to three. New ratio हो गई है टू इज टू थ्री। अब देखिए पहले क्या होता था, पहले हमें ज-, अ, ओल्ड रेशियो दी होती थी, फिर कहा होता था या तो मिल्क ऐड हो रहा है या तो वाटर ऐड हो रहा है, तब तो हम सीधा सीधा निकाल लेते थे। अभी ये कह रहे हैं कि पहले टेन लीटर निकलेगा फिर टेन लीटर बी ऐड होगा। ठीक है, यानी टेन लीटर मिक्सचर निकल रहा है और टेन लीटर एक ही टाइप की क्वांटिटी ऐड हो रही है। आ जाके तो फाइनल मिक्सचर वही बनेगा, जितना टेन लीटर निकाला उतना टेन लीटर हमने ऐड कर दिया, पर रेशियोज में फ़र्क आ जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे करेंगे, मैंने आपको, अ, जब हमारा मिक्सचर वाला टॉपिक शुरू किया था मैंने आपको एक एग्जांपल दी थी कि हंड्रेड लीटर अगर वन इज टू नाइन की रेशियो में है मिक्सचर, अगर हम उसमें से टेन लीटर निकाल दें वो भी वन इज टू नाइन की रेशियो में निकलेगा, और जो हमारा बचा हुआ नब्बे होगा वो भी वन इज टू नाइन की रेशियो में होगा। ये चीज़ मैंने आपको तब समझाई थी जब हमने हमारा मिक्सचर का जो कंसेप्ट सीखना शुरू किया था। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसी कंसेप्ट को अप्लाई करेंगे। टेन लीटर जो है अगर उस मिक्सचर में से निकाला गया है तो वो जो टेन लीटर निकाला गया है वो भी फोर इज टू वन की रेशियो में होगा। मिक्सचर तो, मिक्सचर जो था वो फोर इज टू वन की रेशियो में था, तो टेन लीटर अगर निकाला जाएगा वो भी फोर इज टू वन की रेशियो में होगा। यानी कि ए जो होगा वो आठ लीटर निकलेगा, बी जो होगा वो दो लीटर निकलेगा। ये चीज़ कैसे आई? हमने किया फोर प्लस वन होता है फाइव, फाइव की वैल्यू है टेन, ये वाला टेन, वन की वैल्यू आ गई टू यूनिट, फोर की वैल्यू आ गई एट, वन की वैल्यू आ गई टू। ठीक है, ये अप्लाई किया है हमने। तो इतना क्वेश्चन तो हमने अपना सॉल्व कर लिया। ये हमने कहाँ तक सॉल्व किया? यहाँ तक जहाँ मिक्सचर निकाला गया था। अब नेक्स्ट चीज क्या हो रही है, ten litre of liquid B, यानी कि ये जो है टेन लीटर का ऐड होगा। तो टेन लीटर का जब ये ऐड होगा ये ऐसा बन जाएगा, यानी कि सब्ट्रैक्शन और एडिशन करने के बाद हमारे पास ए जो होगा वो माइनस एट निकल रहा है और बी जो होगा टेन प्लस का टेन माइनस का टू बन गया, प्लस एट ऐड हो रहा है। इतनी चीज़ बन गई। तो हम ये सारा जमघट्टा हटाते हैं और हमारे सिर्फ इसी पर काम करते हैं। ए और बी की पुरानी रेशियो थी हमारे पास four is to one, new ratio है हमारे पास टू इज टू थ्री, ये दी हुई है। ये क्या हो रहा है, इसमें हमारा एट लीटर निकल रहा है, इसमें हमारा एट लीटर ऐड हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कि फोर से टू जो है माइनस टू जा रहा है, माइनस टू की वैल्यू एट, माइनस एट है। वहीं आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं कि वन से थ्री प्लस टू जा रहा है और प्लस टू की वैल्यू प्लस एट लीटर है। तो दोनों ही केसेस में आप ये चीज़ कंक्लूड कर सकते हो कि टू जो होगा उसकी वैल्यू एट होगी, वेदर माइनस और प्लस टू की वैल्यू हमेशा एट होगी। तो वन की वैल्यू क्या होगी, वन की वैल्यू होगी फोर। इतनी चीज समझ आई। अब देखते हैं उन्होंने फाइनल क्वेश्चन में क्या पूछा है। The quantity of liquid A contained in the jar initially, liquid A जो जार में इनिशियली था, तो इनिशियली कौन सा होगा, जो ओरिजिनल था, इसकी बात कर रहे हैं। वन यूनिट की वैल्यू है फोर, तो फोर यूनिट की वैल्यू होगी four into four sixteen. Option C आ गया हमारा आंसर। क्वेश्चन समझ आया? एक बार फिर हल्का सा रिवीजन करवा देता हूँ। हमने एक क्वांटिटी थी फोर इज टू वन की रेशियो में, उसमें से टेन लीटर निकाला, तो मैं आपको ये चीज़ एक्सप्लेन कर चुका हूँ, वो भी फोर इज टू वन की रेशियो में होगी। तो यहाँ से हमें पता चल गया एट लीटर निकल रहा है, टू लीटर निकल रहा है। फिर हमने देखा ऐड क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, अ, टेन लीटर ही। तो ऐड टेन लीटर कौन सा वाला हो रहा है, इस वाला हो रहा है। ये तो हमारा एज इट इज़ नीचे आ गया माइनस एट, ये हमारा आ गया प्लस एट। फिर हमने क्या किया, ओल्ड रेशियो ली, न्यू रेशियो ली, इन वैल्यूज़ को उनके बीच में हमने एज ए प्रेजेंटेशन रखा और हमने देख लिया कि जो गैप्स हैं उनको इन वैल्यू से कंपेयर करके देखा वन की वैल्यू क्या आ रही है। जब वन की वैल्यू आ गई तो हमने जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी उसका सीधा सीधा आंसर निकाल लिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, in a mixture of 75 litres the ratio of milk to water is two is to one. 75 में टू इज टू वन है। आपकी पहली अप्रोच क्या होगी, आप इसको 3 को 75 से कंपेयर करके 1 की वैल्यू आ जाएगी 75 बाई 3। पर मैं ये चीज़ बता रहा हूँ कि आगे का क्वेश्चन पढ़ने से पहले ये चीज़ मत करना, क्या पता ये चीज़ आपको करने की ज़रूरत ना पड़े, और अगर आप बिना आगे का क्वेश्चन पढ़े ये चीज़ कर लेते हो तो ये आपका time ले जाएगी। बेशक 10 सेकंड ही लेंगी, पर द-, एक एक सेकंड पेपर में बहुत ज़रूरी होता है। तो मेरी सजेशन माने तो अभी आप आगे इसको सॉल्व ना करें। इनिशियल मिक्सचर था हमारा two is to one. The amount of water to be further added to make the mixture so as, uh, to make the ratio of one is to two. तो न्यू रेशियो होगी हमारे पास one is to two. Milk water, milk water पहले था टू इज टू वन की रेशियो में, अब हो गया वन इज टू टू की रेशियो में। क्वेश्चन वैसा ही है, कुछ निकल नहीं रहा, सिर्फ और सिर्फ एडिशन हो रही है। किसकी एडिशन हो रही है? अ, वाटर की एडिशन हो रही है। तो क्या चीज़ सेम रहेगी? मिल्क सेम रहेगी। इस चीज़ को हमें सेम करना होगा। इस चीज़ को सेम करने के लिए हम नीचे वाली फ्रैक्शन को 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। टू इज टू वन थी हमारी ओल्ड, ठीक है, न्यू आ गई हमारे पास टू इज टू फोर। इतनी चीज़ आ गई। एक बार जब आपकी न्यू रेशियोज आ जाए, आपने पुरानी रेशियोज को भूल जाना है। अब करते हैं हमारा क्वेश्चन। इन्होंने क्या पूछा है कि कितना अमाउंट ऑफ वाटर ऐड होना चाहिए। क्वेश्चन में दिख रहा है हमें, अ, जो हमारी रेशियोज हैं कि 3 यूनिट्स का वाटर जो है वो ऐड हो रहा है, पर 3 तो यूनिट्स की वैल्यू आ गई ना, रेशियो में वैल्यू आ गई। हमें अगर हमारा एग्जैक्ट आंसर चाहिए तो हमें एक वैल्यू एग्जैक्ट दी होनी चाहिए। तो हमारी एग्जैक्ट वैल्यू क्या है, ये 75 लीटर। और इस 75 लीटर को हमने किस में बाइफर्केट किया था, टू इज टू वन में। तो 75 की वैल्यू होगी 3, 1 की वैल्यू होगी 75 by three which is equals to 25। ये आ गई 1 यूनिट की वैल्यू। हमें किसकी निकालनी है, 3 यूनिट की। सीधा आप 3 से मल्टीप्लाई कर दो, 75 लीटर आ गया हमारा फाइनल आंसर। अच्छा, अब देखिए मैंने आपको पहले भी ये चीज़ बताई कि क्वांटिटी 1, क्वांटिटी 2, ये दोनों मिक्स होके बना रहे हैं अगर क्वांटिटी 3, तो हमारी क्या लगेगी, एलिगेशन। ये चीज़ मैंने आपको बताई। तो वही क्वेश्चन आ गया है, बस परसेंटेज में है, परसेंटेज को देख के घबरा मत जाना, ठीक है। 30% अल्कोहल है एक मिक्सचर का, 50% अल्कोहल है दूसरे मिक्सचर का, 45% अल्कोहल आ रहा है तीसरे मिक्सचर का जब हम इनको मिक्स कर देते हैं। 30 परसेंटेज की बात चल रही है, परसेंट तो रहने ही दो, हमें रेशियो ही निकालनी है। 30 आ गई इधर, 50 आ गया इधर, 45 आ गया इधर, तीनों के तीनों अल्कोहल है। और 45 जो है 30 से लेके 50 की रेंज में भी फॉल करता है, तो सीधा गैप निकाल लो, ठीक है। गैप क्या हुआ हमारा इधर 15, इधर क्या हुआ 5, वन इज टू थ्री आ गया हमारा फाइनल आंसर। क्वेश्चन देखने में कितना लग रहा था कि ओ परसेंटेजेस और 2-3 मिक्सचर आ गए हुए हैं, पर आंसर देखा कितना ईजी था। अब मैं एक और चीज़ बता देता हूँ, एक हमारा आ गया अल्कोहल। आपको हो सकता है ऐसा क्वेश्चन दिया हो कि थर्टी परसेंट एक सॉल्यूशन है अल्कोहल और वाटर का, थर्टी परसेंट अल्कोहल है पहले वाले में, फिफ्टी परसेंट अल्कोहल है दूसरे वाले में, फिफ्टी फाइव परसेंट वाटर है तीसरे वाले में। तो ये गलती कभी मत करना कि थर्टी आपने पहले लिया, फिफ्टी इधर लिया, बीच में आपने सीधा फिफ्टी फाइव, आपने सिर्फ परसेंटेजेस देखी और लिख दी। ये गलती बिल्कुल मत करना। आपको अल्कोहल जो है, हमारी जो क्वांटिटी है, उसको भी सेम करना होगा। अगर एक सॉल्यूशन में अल्कोहल और वाटर है, वाटर अगर उसमें 55% है तो अल्कोहल होगा 45%, तो आपने इस 55% वाटर को कन्वर्ट कर दिया 45 में। अब ये भी अल्कोहल, ये भी अल्कोहल, ये भी अल्कोहल, इधर डाला और क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। इस क्वेश्चन में तो सीधा सीधा हमें दिया हुआ था कि 45% अल्कोहल है। अगर इन केस नहीं दिया होता, अल्कोहल की जगह वाटर दिया होता, तो आप ये मेथड अप्लाई कर सकते थे। ये क्वेश्चन में आपने ऐसा कुछ नहीं करना, आपने सीधा सीधा लिखना थर्टी, फिफ्टी, फोर्टी फाइव, गैप निकालना है और वही गैप की जो आएगी वैल्यूज वो होंगी ratio. Vessel A and B contain milk and water three is to five और फाइव इज टू सिक्स. इस बार ये ए और बी सॉल्यूशन नहीं है, इस बार ये है वेसल्स, इनके बीच में मिल्क और वाटर है। ए में है थ्री इज टू फाइव में, बी में है सिक्स इज टू वन की रेशियो में। इतनी चीज क्लियर हुई। In what ratio should quantities of mixture be taken from A and B to form, ये फ्रॉम नहीं है फॉर्म है, to form a mixture in which milk is to water की रेशियो होगी वन इज टू वन. ए से कुछ लिया जा रहा है, बी से कुछ लिया जा रहा है, एक नया मिक्सचर बन रहा है सी, जिसकी रेशियो है वन इज टू वन. तो जब भी एक क्वांटिटी से कुछ लिया जाए, दूसरी क्वांटिटी से कुछ लिया जाए और तीसरी क्वांटिटी बने उन दोनों के हिस्सों से, तो क्या लगता है? एलिगेशन। दिखने में ये क्वेश्चन जो है मिक्सचर्स का लग रहा है, पर इसमें लगेगा एलिगेशन। अब ये एक नया टाइप का क्वेश्चन है, इसे ध्यान से देखना। एलिगेशन कैसे लगेगा कि हमें पता है ए का उन्होंने मिल्क इज टू वाटर की रेशियो रखी थ्री इज टू फाइव, बी की उन्होंने मिल्क इज टू वाटर की रेशियो रखी सिक्स इज टू वन, वहां से सी बना मिल्क इज टू वाटर की रेशियो आ गई वन इज टू वन. हम क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन में, हमेशा इसी स्टेप को फॉलो करना, ध्यान से पढ़ना ये स्टेप। हम क्या करेंगे, इन मिक्सचर को ऐड कर लेंगे। ए को हमने मान लिया कि एट यूनिट्स का मिक्सचर था, बी को हमने मान लिया कि सेवन यूनिट्स का मिक्सचर था, सी को हमने मान लिया कि टू यूनिट का मिक्सचर है। इतनी चीज समझ आई। ए को जो हमने रेशियोज ऐड की उसी को मान लिया कि इतने यूनिट का मिक्सचर था, बी की रेशियो ऐड की उसी को मान लिया उतने यूनिट का मिक्सचर था, सी की रेशियोज ऐड की उसी को मान लिया उतने यूनिट का मिक्सचर था। अब कुछ नहीं करना, हमें लेना है एलसीएम इन तीन वैल्यूज़ का। इससे क्या होगा, हम अपनी तीनों मिक्स जो मिक्सचर्स हैं उनको एक क्वांटिटी के बराबर बना देंगे, यानी तीनों को हम बना देंगे कि तीनों में सेम क्वांटिटी है, रेशियोज तो नहीं चेंज होंगी, ठीक है, पर हमारा जब एक बार सेम क्वांटिटी हो जाए हम उसके बाद एलिगेशंस लगा लें, हम उसके बाद एलिगेशन लगा लेंगे, क्योंकि क्वांटिटी तो एलसीएम निकाल लेते हैं। एट सेवन और टू का क्या होगा, टू तो चलो एट के टेबल में ही आ जाता है, टू के देखने की जरूरत नहीं है। एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो हमारा होगा एलसीएम फिफ्टी सिक्स। अगर इस एट यूनिट को फिफ्टी सिक्स बनाना है तो हम इसको करेंगे सेवन से मल्टीप्लाई, यानी हम रेशियोज को भी करेंगे सेवन से मल्टीप्लाई। अगर इस सेवन यूनिट को फिफ्टी सिक्स बनाना है तो हम इधर कर देंगे एट से मल्टीप्लिकेशन। अगर इस टू यूनिट को फिफ्टी सिक्स बनाना है तो हम यहाँ करेंगे ट्वेंटी एट से मल्टीप्लिकेशन। इतनी चीज़ समझ आई। अब मैं ये सारा गंद जो है वो हटा रहा हूँ, एक बार क्लियर से दिखा रहा हूँ। तो क्वेश्चन था ए में मिल्क और वाटर है थ्री इज टू फाइव का, और इसको हम मल्टीप्लाई कर रहे थे सेवन से, ठीक है, ये चीज़ याद अभी अभी मैंने एक्सप्लेन की। बी में था हमारे पास मिल्क और वाटर सिक्स इज टू वन की रे-, वन की रेशो का, और इस टर्म को हम मल्टीप्लाई कर रहे थे एट से ताकि ये फिफ्टी सिक्स बन जाए। थर्ड, इन दोनों को मिक्स, मिक्स करने से जो हमारा मिक्सचर आ रहा था वो था वन इज टू वन की रेशियो का, और इस वन इज टू वन की रेशियो को हम मल्टीप्लाई कर रहे थे ट्वेंटी एट से ताकि ये भी फिफ्टी एट बन जाए। अब किसी एक टर्म को पकड़ लो, या तो मिल्क को पकड़ो या तो वाटर को पकड़ो, मैं दोनों आपको बता दूंगा कैसे कैसे करने हैं, पर फिलहाल हम शुरुआत करते हैं मिल्क से। मिल्क क्या हो गया आपका, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एक ही बात चल रही है। इसमें क्या हो गया, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, ये आ गया बी। इसमें क्या हो गया सी में ट्वेंटी एट, तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी एट अब जो है अल्टीमेटली फॉल कर रहा है ट्वेंटी वन और फोर्टी एट के बीच में। तो अब क्या करेंगे हम, इनके गैप्स निकाल लेंगे। इधर आ गया सेवन, इधर आ गया ट्वेंटी, तो ट्वेंटी इज टू सेवन आ गया हमारा फाइनल आंसर। ये चीज़ हमने कैसे की, हमने मिल्क को ले लिया। यही चीज़ मैं आपको वाटर में भी करके दिखा सकता हूँ। अब हम करेंगे वाटर को लेके। सो वाटर को लेंगे अब हम, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव आ गया ए में, एट वन ज़ा एट आ गया बी में, ट्वेंटी एट वन ज़ा ट्वेंटी एट आ गया सी में। तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि ट्वेंटी एट जो है एट और थर्टी फाइव के बीच में फॉल करता है। सीधा गैप निकालेंगे ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी इज टू सेवन। आप मिल्क लो या आप वाटर लो, सेम ही रेशियोज आएगी। मेन चीज़ क्या है, आपने ये जो रेशियोज थी इनका सम किया, फिर जो भी हमारी तीन वैल्यूज आई उनका एलसीएम लिया, फिर इन रेशियोज को उस एलसीएम के बराबर करने की कोशिश की। जब बराबर हो गया तो कोई भी एक एलिमेंट, या तो मिल्क या तो वाटर, दोनों में से कोई भी एक एलिमेंट उठाया और अपना क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और ये कह रहा है कि एक अलॉय है उसमें जिंक और कॉपर है वन इज टू टू की रेशियो में, वन इज टू टू की रेशियो में जिंक और कॉपर। सेकेंड अलॉय है, सेम एलिमेंट्स हैं, टू इज टू थ्री की रेशियो में। ठीक, इतनी चीज clear. If these two alloys are mixed to form a new alloy, और उसमें सेम दो एलिमेंट्स की रेशियो होगी फाइव इज टू एट की। ठीक है, तो वही मेथड जो अभी अभी मैंने आपको बताया वो अप्लाई करना है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। मैं आपके सामने रेशियोज लिख देता हूँ। वन इज टू टू है एक, टू इज टू थ्री है दूसरी, फाइव इज टू एट है तीसरी। पाँच सेकंड का time दे रहा हूँ मैं, इसे खुद से सॉल्व कीजिए और मुझे बताइए, किसी भी एक एलिमेंट को पकड़ लीजिए और मुझे बताइए क्या इसकी वैल्यूज होगी। चलो पाँच छोड़ो, टेन सेकंड का मैंने आपको time दिया, आपका time स्टार्ट होता है अब। तो आपका time अब खत्म हो चुका है, मुझे लगता है आपका आंसर इस time तक आ जाना चाहिए। अगर नहीं भी आया तो देखिए इसे कैसे करना है। सेम वही मेथड, ये बन गया सम होके तीन, ये बन गया सम होके पाँच, ये बन गया सम होके तेरह। ठीक है, अच्छा दस सेकंड से ज़्यादा का time लग जाएगा क्योंकि कैलकुलेशन थोड़ी बड़ी हो गई है। एलसीएम क्या आएगा, तेरह इंटू पाँच इंटू तीन, क्योंकि कोई भी एक दूसरे के टेबल में नहीं आता। ये आ गया हमारा एलसीएम। अब एक ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ, इस तीन को अगर आपने इस तेरह इंटू पाँच इंटू तीन के बराबर करना है तो आप क्या करोगे, जो तीन हमें टर्म दी हुई है वो हटा दोगे, इधर आ जाएगा आपके पास तेरह इंटू पाँच। ठीक है, सिमिलरली इस पाँच को अगर आपने एलसीएम के बराबर लाना है तो इस पाँच को आप हटा दोगे, आपके पास बचेगा तेरह इंटू तीन। तो तेरह इंटू तीन से मल्टीप्लाई होगी ये टर्म, और फाइनल हमारे पास यहाँ पर तेरह है, तेरह को जब हटाओगे तो आपके पास यहाँ पर आ जाएगा पाँच इंटू तीन। ठीक है, अब छोड़ दो एलसीएम, अब ले लो कोई भी एक टर्म। हम मैंने क्या किया, ये पहली वाली टर्म ले ली जो जो कि थी हमारी जिंक। ठीक है, पहली वाली टर्म क्या होगी, थर्टीन इंटू फाइव, तो ए के लिए आ गई आपके पास थर्टीन इंटू फाइव। ठीक है, क्योंकि ये जो तीन है ये आपने नहीं लेना, ये जो तीन पाँच और तेरह आपको दिख रहे हैं ये आपको नहीं लेने, ये आपने सिर्फ एलसीएम लाने के लिए इन रेशियोज का सम किया था। ठीक है, सिमिलरली पीछे जैसे पिछला क्वेश्चन है बिल्कुल वैसा सिमिलर क्वेश्चन है ये। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो तेरह इंटू पाँच इंटू एक होगा जिंक की वैल्यू ए में, वहीं तेरह इंटू तीन इंटू दो होगा जिंक की वैल्यू बी में, और पाँच इंटू तीन इंटू पाँच होगा जिंक की वैल्यू सी में। तो हम इस चीज़ को क्लियर करके लिख लेते हैं।
सो, सारा जब हमने क्लियर करके लिखा तो जिंक आ गया ए में 65, जिंक आ गया बी में 78 और जिंक आ गया सी में 75। तो आप देख सकते हैं कि 65, 78 और 75 जो है, ये जो 75 है 65 और 78 के बीच में आता है, इनकी जो रेंज में फॉल करता है। तो हम गैप निकाल लेंगे, इसका आ गया 10, इसका आ गया 3, थ्री इज टू टेन आ गया हमारा आंसर। मैंने निकाला जिंक की फॉर्म से, ये आप क्वेश्चन खुद से करोगे पूरा और आप निकालोगे कॉपर को लेके, ठीक है। मैंने जिंक की फॉर्म से निकालना सिखा दिया। अगर, अगर आप कॉपर की फॉर्म से, मतलब कॉपर को लेकर आप ये चीज़ निकाल सकते हो, थ्री इज टू टेन की रेशियो निकाल सकते हो, यानी आपको ये चीज़ समझ आ गई। और इसी के साथ हमारा MIXTURE-ALLEGATIONS जो है कम्प्लीटली होता है आज ख़त्म, और साथ ही हमारा मैथ्स का भी सिलेबस जो है होता है कंप्लीट। अब आगे जो होगा, मैं, अ, थोड़े हाई लेवल के मैथ्स, मतलब ख़त्म नहीं होती, मैथ्स कभी ख़त्म नहीं होने को नहीं आती। इसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं थोड़ा आपको time भी दे दूँगा कि आप ये सारे चैप्टर्स रिवाइज़ कर लीजिए। अब मैं, अ, वीक में सिर्फ दो डेज़, अ, अपनी मैथ्स की वीडियो लेके आया करूँगा हाई लेवल क्वेश्चंस की। कुछ होंगे हाई लेवल क्वेश्चंस, साथ ही SAMBHAV सर आपको डीआई करवा रहे हैं, तो डीआई की भी प्रिपरेशन आपने पूरी रखनी है। एक बार आपका जो, अ, रिज़ल्ट आ जाता है, प्री आपका क्लियर हो जाता है, तो आप उसी time सारे का सारा मैथ्स नहीं पढ़ सकते। ये चीज़ मैं आपको बता दूं, आपका रिजल्ट क्लियर होने के बाद आपको सिर्फ 14 डेज़ का time मिलता है। तो आपको अगर आपका प्री जो है, आपको लग रहा है आप प्री का, आपका प्री जो है वो क्लियर हो जाएगा, तो आप अभी से हाई लेवल मैथ्स शुरू कर दो, जिनके सेशंस मैं आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। और फिलहाल अलविदा लेते हैं, हमारी मैथ्स होती है कंप्लीट इसी चैप्टर के एंड होने के साथ। अ, हमारे चैनल के साथ बने रहिए। चैनल का नाम है Quant Study, जो कि आपके लिए हमेशा ऐसा क्वालिटी कंटेंट लेके आएगा कि आपकी मैथ्स जो है वो चुटकियों में सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको कुछ समझ नहीं आता है तो अब मैं कमेंट सेक्शन में काफ़ी एक्टिव आपको दिखूंगा। कोई भी क्यूरी होगी, कोई भी क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा तो क्या कीजिए, कमेंट सेक्शन में उस, अ, वीडियो की ड्यूरेशन, जैसे कि, अ, कोई क्वेश्चन होगा दो मिनट पंद्रह सेकंड पे, तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए टू फिफ्टीन और आगे अपना लिख दीजिए कि जो चीज़ आपको समझ नहीं आई उस चीज़ को कैसे सॉल्व करना है। तो मैं सेशंस लेके आया करूँगा सेम क्वेश्चंस के, जो क्वेश्चंस आपको समझ नहीं आए होंगे वो पूरे पूरे एक सेशन, जैसे पाँच से दस क्वेश्चन का एक सेट बन जाता है, फिर मैं एक सेशन लेके आऊँगा और वो सारे क्वेश्चन आपको दोबारा बताऊँगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं इस बार आपको वो चीज़ समझ आ जाएगी। तो थैंक यू सो मच।